आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shri Ram classes में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती परीक्षा 2022, जिसका एग्जाम आपके फरवरी 2023 में होना प्रस्तावित है। छियालीस हज़ार पाँच सौ पदों पर यह एग्जाम होगा और इसके लिए जो वित्तीय स्वीकृति वो है जो जारी कर दी है। लेकिन इसमें जो लेवल टू के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। आप सभी को पता है कि लेवल टू के इसमें जो पद स्वीकृत किए गए थे, पहले वर्गीकरण के अनुसार जो इकतीस हज़ार पाँच सौ पदों पर यह विज्ञप्ति आनी थी, लेकिन अब जो ऐसा लग रहा है कि इसमें जो कल के सीएम के द्वारा जो इसमें ट्वीट किया गया था उसके माध्यम से हमें पता चल रहा है कि इसमें आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ पदों पर यह भर्ती होने वाली है लेवल टू के लिए। तो लेवल टू के साथ बहुत बड़ा इसमें जो पहले तो लेवल टू का एग्ज़ाम रद्द कर दिया गया, फिर सिलेबस को चेंज कर दिया, फिर अब ये जो वापस इसमें पदों की संख्या कम कर दी गई है। आखिर लेवल टू के साथ ऐसा क्यों हो रहा है, तो इसमें हम इसमें इससे संबंधित जिसमें चर्चा करेंगे। साथ ही अगर आप रीट की तैयारी कर रहे हैं तो आप जो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें। वहाँ पर आपको जो राजस्थान जीके राजस्थान जीके की जो प्रश्नोत्तरी होती है वो जीके क्विज में आप वहाँ से भाग ले सकते हैं। लिंक उसका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। प्रतिदिन रात्रि नौ बजे आपको वहाँ पे जो बहुत सारे जो राजस्थान जीके के प्रश्न मिलते हैं। तो आइए देखते हैं क्या है न्यूज़ इसमें। तो तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती के छियालीस हज़ार पाँच सौ पदों पर वित्तीय स्वीकृति जारी कर दी है। दिवाली से पहले सरकार ने बेरोजगारों को तोहफा दिया है। अधीनस्थ बोर्ड की ओर से चार और पाँच फरवरी को आयोजित की जाने वाली तृतीय श्रेणी शिक्षकों के छियालीस हज़ार पाँच सौ पदों पर भर्ती की वित्तीय स्वीकृति जारी कर दी है। सीएम अशोक गहलोत ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। इसमें लेवल वन के आपके इक्कीस हज़ार पदों की स्वीकृति दी है, वहीं लेवल टू के पच्चीस हज़ार पदों पाँच सौ पदों पर पद स्वीकृत किए गए हैं। इसमें आपके विशेष शिक्षा के चार हज़ार पाँच सौ पद भी शामिल हैं। इस प्रकार जो छियालीस हज़ार पाँच सौ पदों में से इनमें से ही आपके यह साढ़े चार हज़ार पद निर्धारित किए गए हैं। वित्तीय स्वीकृति जारी होने के बाद अब बोर्ड भर्ती की विज्ञप्ति जारी करेगा, यानी कि आपकी दीपावली के आसपास में आपकी जो वैकेंसी है उसकी विज्ञप्ति वो भी आ जाएगी, फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे। लेवल टू के अभ्यर्थियों का विरोध है, आरोप है कि इसमें पद घटाए गए, तो बिल्कुल सही बात है। पहले ये इकतीस हज़ार पाँच सौ लेवल टू के इसमें पद प्रस्तावित थे, लेकिन अब इसमें आपके इक्कीस पच्चीस हज़ार पाँच सौ पद ही हैं, तो लगभग है जो आपके इसमें छः हज़ार पद इसमें जो घटा दिए हैं। तो तृतीय श्रेणी शिक्षक पदों की वित्तीय स्वीकृति जारी करने के बाद लेवल टू के अभ्यर्थियों ने विरोध करना शुरू कर दिया है और विरोध होगा इसका। और ये सरकार भी है जिसमें उनको पता है कि ये चुनावी माहौल के अनुसार इनको विरोध करवाना चाहती है, और क्योंकि इस भर्ती को वापस ये हाईलाइट करके इसमें आपको ये सभी वापस पता है कि ये आंदोलन करेंगे, ये सभी इसमें आएंगे, इसलिए ये इसमें पदों की संख्या को घटाए गए हैं। बाद में वापस ये बढ़ा के ये अपने जो क्रेडिट ले लेंगे।
लेकिन हमें इसका विरोध करना है, चाहे आप सोशल मीडिया के माध्यम से किसी भी प्रकार से, तो आप इसमें विरोध ज़रूर करें, इसे पद घटाएं इसका। और अभ्यर्थियों का कहना है कि सरकार पहले लेवल टू के इकतीस हज़ार पाँच सौ पदों पर निर्धारित किए थे और वहीं लेवल वन के पंद्रह हज़ार पद निर्धारित किए थे, लेकिन अब जो वित्तीय स्वीकृति लेवल टू के पच्चीस हज़ार पाँच सौ पद दिए गए हैं। लेवल टू के अभ्यर्थियों ने विरोध शुरू कर दिया है, तो आप सभी को इसका विरोध करना है। जो लेवल टू के अभ्यर्थी हैं वो सभी इस चीज़ का विरोध करें कि पहले आप इकतीस हज़ार पाँच सौ पदों पर इसको जो बता रहे थे और इसमें आप जो लेवल टू को भी पहले रद्द कर दिया और फिर बाद में आप जो इसमें और भी पद घटाए, तो ये तो लेवल टू के साथ बहुत बड़ा धोखा है। इसके अलावा लेवल टू में आपके छः लाख कैंडिडेट हैं, तो छः लाख कैंडिडेट है, उसमें भी आप और पद घटा रहे तो और जो कंपटीशन इसमें हाई होगा, तो इस कारण जो पदों की संख्या बढ़ाई जानी चाहिए। मेरे अनुसार तो आप आ, कम से कम इसमें चालीस हज़ार जो भी आपके पद रिक्त हैं उन सभी को जो आप नए सत्र तक जो भी रिक्त होने वाले हैं उन सभी को इसमें मिलाकर जो इस भर्ती को पूरा किया जाना चाहिए। तो आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और इससे पहले जो शिक्षा मंत्री बी डी कल्ला इन्होंने एक बार कहा था, वो भी हम देख लेते हैं इसमें। ये डॉक्टर शिक्षा मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला ने बताया कि आज माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने बजट भाषण में, ये बजट भाषण के समय जो जुलाई 2022 में कराए जाने की घोषणा की है, यानी कि ये परीक्षा जो जुलाई में होने वाली थी उससे पहले का ये नोट, प्रेस नोट है। उसी क्रम में रीट परीक्षा जो कि केवल पात्रता परीक्षा होगी तेईस और चौबीस जुलाई को माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा आयोजित कराई जाएगी। लेवल वन और लेवल टू के कुल बासठ हज़ार पदों पर भर्ती की जानी है। अब अगर ये इनकी जो जुबान सही फिसली है तो फिर आप इसी के अनुसार अपना कार्य करें। बासठ हज़ार पदों पर है तो इस नई जो भी भर्ती है छियालीस हज़ार पाँच सौ वाली, इसमें आप बासठ हज़ार पदों को जो इसमें शामिल करके फिर इसमें टोटल पदों की संख्या बासठ हज़ार की जाए, जिसमें से लेवल वन के पंद्रह हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया देनी है। यानी कि आप इसमें ये मान रहे हैं कि जो लेवल आपने जो इक्कीस में एग्ज़ाम करवाया था और उसमें भी ये पंद्रह हज़ार इनको इसमें जोड़ दिया है और इसमें बासठ हज़ार बता दिए हैं। तो डॉक्टर कल्ला ने बताया कि अध्यापक लेवल वन में पंद्रह हज़ार तथा लेवल टू में इकतीस हज़ार पाँच सौ, ये लेवल टू की बात हो रही है, तो कुल छियालीस हज़ार पाँच सौ नए पदों के लिए उक्त प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। अब आप इसमें साफ कह रहे हैं कि लेवल टू के इकतीस हज़ार पाँच सौ हैं और कल का जो वित्तीय स्वीकृति जारी की उसमें आपके पच्चीस हज़ार पाँच सौ पद इसमें शामिल किए गए। तो साफ साफ है जो छः हज़ार पदों पर इन्होंने कमी कर दी है इनमें। तो लेवल टू की रद्द हुई परीक्षा कि ये तो इसमें दे रखा है वापस कि उक्त प्रतियोगी परीक्षा के प्राप्तांकों के आधार पर ही सफल अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। लेकिन पहले ही आप जो रद्द कर रहे हैं फिर इसके बाद में सिलेबस चेंज कर रहे हैं और वापस पदों की संख्या को घटा रहे हैं, तो लेवल टू के साथ में तो बहुत बड़ा इसमें धोखा हो रहा है। तो आप सभी को इसमें सहयोग करना है, जो भी आप जहाँ पर भी है अपनी तैयारी को निरंतर बनाए रखें और जब जब भी विरोध के लिए आपको आग्रह किया जाए तो आप अपना विरोध प्रदर्शन ज़रूर करें, और चाहे आप अपने सोशल मीडिया के माध्यम से कैसे भी करें, लेकिन इस मांग को आप जो पुरजोर तरीके से उठाएं। और जो आपको पहले बताया था इकतीस हज़ार पाँच सौ पदों पर कम से कम इतने पद तो वापस होने ही चाहिए। तो आप सभी की क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और आप टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर ज्वाइन हो जाएं। वहाँ पर आपको जो राजस्थान जीके से संबंधित कई सारे महत्वपूर्ण प्रश्न मिलते रहते हैं। ये टेलीग्राम चैनल है R P S C first grade, second grade and third grade reet mains 2022 और यहाँ पे आपको जो कई सारे प्रश्न प्रतिदिन रात्रि को मिलते हैं नौ बजे। देखो ये मैंने कई सारे प्रश्न पूछ रखे हैं यहाँ पे। और भारत की आज़ादी के समय राजपूताना की देसी रियासतों की संख्या, दीपदान परंपरा, राजस्थान लोक देवा देवता के जिनके माता पिता का नाम हंसा देव लोहर जी था, अहीरवाटी और मेवाती बोलियाँ निम्न में से किस वर्गीकरण में आती हैं, मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत कौन थे, ये सभी प्रश्न आपको वहाँ पे देखने को मिलते हैं जो कि आने वाले एग्जाम्स के लिए आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होंगे। तो आप इस चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें। ये telegram group है यहाँ पे, जिसमें आपके लगभग तीन हज़ार आठ सौ अड़तालीस अभी जो मैं जब वीडियो बना रहा हूँ उस समय ये आपके इसमें मेंबर जुड़े हुए हैं और बहुत ही शानदार यहाँ पे प्रश्नोत्तरी होती है। आप इसमें भाग लेकर और अपने सभी साथियों को भी यहाँ पे जोड़ सकते हैं। आप अपने सभी साथियों को ग्रुप में जोड़ने के लिए इस ग्रुप के नाम के ऊपर क्लिक करेंगे, फिर आपको यहाँ पे ऐड मेंबर का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर आप अपने बाकी के सभी साथियों को भी जोड़ सकते हैं। इसके बाद में जोड़ने के बाद आप अपने जो प्रश्न उत्तर है उसमें आप भाग लेंगे और यानी कि आप अपने प्रश्न भी पूछ सकेंगे। तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करें, आपको वहाँ पे और भी अपडेट मिलती रहेगी। तो जल्दी आपको इससे संबंधित और भी कोई अपडेट होगी तो आपको उपलब्ध करवा दी जाएगी। आप चैनल के साथ बने रहें और पुराने पेपर्स को ज़रूर आप जो सॉल्व करें। R R S S B board के जितने भी अब तक के पेपर हुए हैं उन सभी को एक बार आप ज़रूर देखें और उनकी वीडियो सॉल्यूशन भी आपको इसी चैनल पे उपलब्ध होने वाली है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने बाकी के साथी मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करना। तो जल्दी मिलेंगे आपको अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।